अब ये तय हो गया कि मंत्री की कोई हैसियत नहीं है, सेक्रेटरी चाहे तो मंत्री को धक्के मारकर बाहर निकाल सकता है कि उनकी प्रतिष्ठा ले ली नीतीश कुमार जी ने। उनको अब कह दिया जाइए गन्ना पेरिए। गन्ना उद्योग विभाग जो bihar का सबसे छोटा सा विभाग है।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। राजद कोटे के तीन मंत्रियों के विभाग में फेरबदल किया गया। हमारे साथ भाजपा के वरिष्ठ नेता सैयद शाहनवाज हुसैन जी। सर, जो पहले शिक्षा मंत्री थे प्रोफेसर चंद्रशेखर यादव, उनसे अब शिक्षा विभाग छीन लिया गया, क्या कहेंगे पहले?
देखिए, बड़े बेआबरू होकर वो के के पाठक के कूचे से वो निकले, क्योंकि वो जो कूचा है उसमें हुकूमत चलती थी के के पाठक की, और के के पाठक अच्छा काम भी कर रहे हैं। उनके काम का अंदाज़ किसी को पसंद हो ना हो, लेकिन अब ये तय हो गया कि मंत्री की कोई हैसियत नहीं है, सेक्रेटरी चाहे तो मंत्री को धक्के मारकर बाहर निकाल सकता है। ये नीतीश जी की इस सरकार में तय हो गया। और ये भी राम अपने जो चंद्रशेखर यादव जी थे, ये शिक्षा विभाग पे तो कुछ बोल नहीं रहे थे, ये तो रामचरित मानस पे ही बोलते थे। अब देखिए, प्राण प्रतिष्ठा कल होनी है और आज खबर आई अखबार में कि उनकी प्रतिष्ठा ले ली नीतीश कुमार जी ने। उनको अब कह दिया जाइए गन्ना पेरिए। गन्ना उद्योग विभाग जो bihar का सबसे छोटा सा विभाग है, जिसके अंदर कोई सरकार की चीनी मिल भी नहीं है, और जो प्राइवेट चीनी मिल है उसमें जाकर गन्ना की पढ़ाई देखेंगे और तो कुछ है नहीं। पढ़ाई की जगह अब गन्ना पढ़ाई का काम उनको दे दिया नीतीश कुमार जी ने। और ये भी तय हो गया कि खाता न वही, राजद को जो नीतीश कुमार जी कहें वही सही। राजद ने भी घुटने टेक दिए। जो नीतीश कुमार जी ने कहा उनके मंत्रियों का विभाग बदलना है, वो Lalu जी Tejashwi जी गए थे और उन्होंने मान लिया। तो इस सरकार में राजद की भी अब कोई अहमियत नहीं रही, चाहे तैंतालीस सीट हो नीतीश कुमार जीते हों, लेकिन उस हुकूमत में उन्हीं की चल रही है। जब बीजेपी साथ थी तो बीजेपी में कौन किस विभाग का मंत्री बनेगा ये बीजेपी तय करती थी, ये नीतीश कुमार जी नहीं तय करते थे। जो लिस्ट बीजेपी से जाती थी उसी लिस्ट को अप्रूव करना होता था। अब राजद में कौन मंत्री होगा वो भी नीतीश कुमार जी की दया कृपा पे ही अब रहेगा। ये बात राजद के लोगों को कान खोलकर सुन लेना चाहिए, ये उन्होंने साबित कर दिया है। और जदयू और राजद के बीच में ज़बरदस्त घमासान है, कार्यकर्ता के लेवल पे, नेता के लेवल पर और मंत्रियों के लेवल पे। और इसकी प्रकाष्ठा है कि तीन मंत्रियों के विभाग बदल दिए गए।
जी। लेकिन उनकी ओर से कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार का ये विशेषाधिकार है, आरजेडी और जेडीयू में किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है, मजबूती से महागठबंधन की सरकार चल रही है वहाँ।
तो ये कौन नहीं कह रहा है कि विशेषाधिकार है? विशेषाधिकार का ही तो उपयोग हुआ है। बीजेपी के सरकार में उन्होंने किसी बीजेपी के मंत्री का विभाग बदल देते थे क्या? राजद के लोग कहते हैं बड़े ताकतवर हैं, तो आपकी ताकत तो दिखा दी कि जो विभाग उन्होंने सेक्रेटरी और मंत्री के बीच में विवाद था
जी।
तो सेक्रेटरी तो वहीं रहे और मंत्री जो है वो गन्ना विभाग में चले गए।
जी। आखिर में एक सवाल है कि कल राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा होना है, आरजेडी और कांग्रेस की ओर से जाने से इनकार कर दिया गया, लेकिन नीतीश कुमार की ओर से अभी किसी भी प्रकार का स्थिति स्पष्ट नहीं किया गया।
देखिए, ये तो जो राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा है, ये कोई जाए ना जाए, प्राण प्रतिष्ठा तो होनी है, उसका उद्घाटन होना है।
जी। जी।
ये कोई विवाद का विषय भी नहीं। कुछ लोग खामखा इसको विवाद का विषय बनाना चाहते हैं। जब ये मामला अदालत में था तो सुप्रीम कोर्ट में ही दोनों पक्ष ने कहा था कि जो फैसला होगा कबूल होगा।
जी।
अब फैसला आ गया तो मुस्लिम समाज की तरफ से भी कोई विरोध नहीं। और अपने अपने मज़हब की जब कोई मंदिर कोई बनाते हैं तो उसमें सबको शामिल होना चाहिए। मेरी तो मुस्लिम समाज के लोगों से भी अपील है कि ये विवाद का विषय नहीं है।
जी।
ये राजद, कांग्रेस, टीएमसी, डीएमके ये लोग विवाद कर सकते हैं, लेकिन मुस्लिम समाज की तरफ से कोई विवाद न हुआ है और न होगा इस पे। उनको जिस तरह त्यौहार में सब लोग शामिल होते हैं और एक दूसरे के त्यौहार में बधाई देते हैं, उसी तरह मुस्लिम समाज के लोगों को भी अगर हिंदू समाज में खुशी है तो उनको बधाई देनी चाहिए, क्योंकि विवाद तो तभी ख़त्म हो गया जिस दिन सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, तो इस पर कोई विवाद नहीं।
तो बहुत बहुत धन्यवाद। ये भाजपा के वरिष्ठ नेता सैयद शाहनवाज हुसैन, दिल्ली से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।